आखिरकार लंबे समय के बाद हर्यानवी डांसर और सिंगर और बिग वॉस से अपनी पहचान और मजबूत करने वाली सपना चौधरी राजनीती में एंट्री ले चुकी है लोकसभा चनाओं से पहले ऐसी अटकले थी कि सपना चौधरी कॉंग्रिस जोईन कर सकती है लेकिन फिर सपना खुद मीडिया के सामने आई और उन्होंने इस खबर को गलत बताया इसके बाद प्रचार के दोरान सपना चौधरी बीजेपी के दिल्ली अध्यक्ष मनोच तिवारी के साथ देखी गई फिर सपना के बीजेपी जोईन करने की खबर भी आग की तरह फैली लेकिन उस वक्त भी इन अटकलों पर विराम लग गया साथ जुलाई रविवार को सपना चौधरी की राजनीती में आने की खबर पक्की हो गई अधिकारिक तोर पर अविवार को बीजेपी के महा सचीव रामलाल के साथ उनकी तस्वीर आई इस मौके पर अने कई बीजेपी नेता भी मौझूद थे बता दे कि राजधानी दिल्ली के जवाहर लाल लहरू स्टेडियम में आज भारती जंता पार्डी का सदस्यता अभियान है इस कारिक्रम में सपना चौधरी पहली मेंबर बनेंगी